नमस्कार, Lead India News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। जैसे ही पीएमओ से ट्वीट आया कि मोदी जी राष्ट्र को संबोधित करेंगे, एक बार फिर से खलबली मच गई। सबको लगा कि अब की बार ये मित्रों क्या गुल खिलाएगा, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्र के नाम एक भावुक संदेश देते हुए शुक्रवार की सुबह सुबह अचानक कृषि कानून वापस लेने की घोषणा कर दी। नवंबर के अंत तक ये तीनों कानून पूरी तरह से वापस हो जाएंगे। PM Modi ने भावुकता से सबको बताया कि आखिर उन्होंने ये कानून क्यों लाए थे और अब वो क्यों वापस ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये किसानों के हित के लिए लाए गए थे, लेकिन कुछ किसानों को ये बात समझ नहीं आई और उन्होंने जब अस्वीकार किया तो वो पूरे दिल से माफ़ी मांगते हुए इन कानूनों को वापस ले रहे हैं। अब इसके क्या अर्थ हैं वो तो अलग बात है, इस पर विपक्ष ने अपनी अपनी बातें कहनी शुरू की हैं। इस खबर से राजनीतिक गलियारों में हलचल मच गई है, क्योंकि जिस चीज़ को वो ट्रम्प कार्ड समझ रहे थे, सोच रहे थे कि इस बार केंद्र से बीजेपी को अच्छी खासी पटखनी देंगे, अब वो कार्ड ही हाथ से निकल गया। विपक्ष ने कहा कि सत्याग्रह से आखिरकार सरकार का अहंकार टूटा। चुनाव में हार के डर से सरकार ने कानून वापस ले लिए हैं। वहीं दूसरी ओर गुरु पर्व पर मिले इस तोहफे से किसानों में जश्न का माहौल है, लेकिन किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा है कि जब तक संसद से ये कानून वापस नहीं हो जाएंगे तब तक वो अपना धरना खत्म नहीं करेंगे, यानी कुछ दिन और वहां पर वो बैठे रहेंगे। वो अभी भी धरने पर डटे हैं। दिल्ली के सीएम केजरीवाल ने भी ट्वीट करते हुए कहा, गुरु पर्व पर बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। 700 किसान शहीद हुए, लेकिन उनकी शहादत अमर रहेगी, आने वाली पीढ़ियां उन्हें याद रखेंगी। इधर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी कि A I M I M के अध्यक्ष और हैदराबाद के जो सांसद हैं असदुद्दीन ओवैसी, वो कैसे चुप रहते, उन्होंने भी अपना ट्वीट किया। उन्होंने पहले ट्वीट में एक बड़ा सा शेर भेजा और दूसरे ट्वीट में कहा कि सरकार की बाल हट के चलते 700 किसानों की जान चली गई, kisan andolan को बधाई। पंजाब और उत्तर प्रदेश में बीजेपी की पतली हालत को देखते हुए मोदी के पास कोई विकल्प नहीं था। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री दीदी यानी कि ममता बनर्जी, उन्होंने भी सरकार को ताना मारने में कोई कमी नहीं रखी। ममता बनर्जी ने ट्वीट किया कि मैं हर उस किसान को बधाई देती हूं जिन्होंने संघर्ष किया और बीजेपी की क्रूरता के आगे झुके नहीं। मेरी संवेदनाएं उनके साथ हैं जिन्होंने इस आंदोलन में अपने परिजनों को खोया। खैर, अभी जो कुछ भी हुआ, आंदोलन वापस हो गया है और किसान अभी अपने अपने घरों को चले गए हैं, लेकिन कुछ किसान नेता और किसान अभी भी मोर्चे पर डटे हैं कि कहीं ये कोई सपना तो नहीं जो टूट जाए। जब तक संसद में ऑफिशियली ये कानून रद्द ना हो जाए वो तब तक वहां बैठना चाहते हैं। अब देखना होगा कि सरकार के इस दांव का विपक्ष के पास क्या उपाय होता है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को Subscribe करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।